नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। चलिए शुरुआत करते हैं खबरों की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश का पहला स्वदेशी एयरक्राफ्ट कैरियर आईएनएस विक्रांत नेवी को सौंप दिया है। उन्होंने नए नौसेना ध्वज का भी अनावरण किया। उन्होंने इस पर कहा कि ये पोत गुलामी का प्रतीक था जिसे हमने हटा दिया है। नया नौसेना ध्वज शिवाजी को समर्पित है। मोदी ने एयरक्राफ्ट कैरियर को बनाने वाले इंजीनियर्स की तारीफ की और कहा कि इस शिप में जितने केबल और वायर हैं वो कोची से काशी तक पहुंच सकते हैं। उन्होंने कहा कि आईएनएस विक्रांत सिर्फ वॉरशिप नहीं, समुद्र में तैरता शहर है। आपको बता दें कि पीएम मोदी को गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। इस मौके पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान और मुख्यमंत्री पिनराई विजयन मौजूद रहे। वहीं पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ पर दिए एक बयान के बाद सियासी भूचाल आ गया है, जहां इस बयान को लेकर बीजेपी ने ममता बनर्जी पर पलटवार किया। वहीं एआईएमआईएम, कांग्रेस और सीपीएम जैसे पार्टियां भी ममता बनर्जी के खिलाफ हमलावर हो गईं। बीजेपी ने यहां तक कह दिया कि हमें ममता बनर्जी से किसी सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है। दरअसल ममता बनर्जी ने हाल ही में बीजेपी पर निशाना साधते हुए आरएसएस की तारीफ की थी। ममता ने कहा कि मुझे नहीं लगता आरएसएस इतनी बुरी है, संघ में अभी भी कुछ लोग हैं जो बीजेपी की तरह नहीं सोचते, एक दिन यह सब्र टूटेगा। ममता का ये बयान ना तो बीजेपी को रास आया और ना ही विपक्ष के गले के नीचे उतरा। बिहार की राजनीति में रोजाना एक अलग ही मोड़ देखने को मिलता है। जब से नीतीश लालू की सरकार बनी है तभी से भारतीय जनता पार्टी की तरफ से लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं, जिससे पार्टी की छवि को खराब होने से बचाने के लिए कार्तिकेय कुमार सिंह को मंत्रिमंडल से इस्तीफा देने के लिए मजबूर किया गया। बता दें कि बीजेपी अभी भी नीतीश कैबिनेट में शामिल किए गए दागी मंत्रियों को लेकर लगातार सवाल खड़े कर रही है। इसी दौरान बिहार बीजेपी अध्यक्ष संजय जायसवाल ने आरोप लगाया कि बिहार सरकार में शामिल बहत्तर प्रतिशत मंत्री ऐसे हैं जो गंभीर आरोप के आरोपी हैं। साथ ही संजय ने आगे कहा कि इनमें से एक तो वे भी हैं जिन पर बत्तीस साल पहले साइकिल चोरी और चुनौती करने का आरोप लगा था। वहीं कांग्रेस सात सितंबर से भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत करने जा रही है। यह यात्रा कन्याकुमारी से कश्मीर तक तीन हज़ार पाँच सौ किलोमीटर तक तय की जाएगी। कांग्रेस नेता कन्हैया कुमार, पवन खेड़ा, पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री विजय इंदर सिंगला भारतीय यात्रियों की एक संभावित सूची में शामिल हैं। युवा कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष केशव चंद्र यादव, उत्तराखंड कांग्रेस के संचार विभाग के सचिव वैभव वालिया के अलावा कई अन्य युवा नेता यात्रा पर चलेंगे। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी सात सितंबर की शाम को तमिलनाडु के कन्याकुमारी से एक रैली के साथ यात्रा को हरी झंडी दिखाएंगे। गांधी आगामी हिमाचल प्रदेश, गुजरात विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार के लिए ब्रेक लेते हुए यात्रा के अधिकांश भाग के लिए पैदल भी चलेंगे। वहीं एशिया कप 2022 सीजन अब अपनी सुपर फोर स्टेज में पहुंच चुका है। भारत, अफगानिस्तान और श्रीलंका ने सुपर फोर स्टेज में जगह बना ली है, जबकि एक टीम का फैसला आज होगा। ये चौथा दावेदार पाकिस्तान और हांगकांग के बीच मैच जीतने वाली टीम होगी। पाकिस्तान और हांगकांग टीम के बीच करो या मरो का मैच है। जो भी टीम जीत दर्ज करेगी वह सुपर फोर में पहुंचेगी, जबकि हारने वाली टीम बाहर का रास्ता देखेगी। साथ ही यह मैच जीतने वाली टीम को सुपर फोर में टीम इंडिया से भिड़ना होगा। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारे वेबसाइट www.tnpnews.in पर विजिट करें। धन्यवाद।